जल्दी से आ जाइए सारे बच्चे। तो आज हम लोग jharkhand polytechnic 1st semester का, bihar polytechnic 1st semester का, या झारखंड से जो माइनिंग कर रहे हैं, तो एक क्वेश्चन बाबू इस टॉपिक से फिक्स है। एक क्वेश्चन जो है इस टॉपिक से फिक्स है, इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालने, ठीक है। तो जल्दी से सारे बच्चे आ जाइए। देखो पिछले बार हम बताए थे कि एक फिल्म है करण अर्जुन, उसमें वो बुढ़िया को कंफर्म मालूम था कि मेरे करण अर्जुन आएंगे। उसी तरह से राज सर को यानी हमको पूरा मालूम है कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना आएगा। दो गो क्वेश्चन फिक्स है, एक आपका, एक आपका क्रेमर्स रूल से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालने, क्रेमर्स रूल से, तो इससे भी एक्स वाई जेड का वैल्यू निकलता है। और दूसरा मेथड है हम लोग का इनवर्स, देखो इसको इनवर्स मेथड भी लिख देगा, इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकाल लो, तो भी हम लोग निकालेंगे भाई इनवर्स मेथड से। या तो इसको बोल देगा इन्वर्सन मेथड, तो भी हम लोग भाई वही मेथड इस्तेमाल करेंगे। या बोल देगा मैट्रिक्स इन्वर्सन मेथड, तो भी भाई वही मेथड है। और कभी-कभी खिसिया कर, कभी-कभी खिसिया कर मैट्रिक्स मेथड लिख देता है। एक साल एक बच्चा मिला हमको, वो बोला कि सर आप बोले थे कि इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालने कंफर्म आता है, लेकिन सर इनवर्स मेथड से कहाँ आया? परीक्षा में बोल दिया था मैट्रिक्स मेथड।
परीक्षा में बोल दिया था मैट्रिक्स मेथड, तो आप तो इनवर्स मेथड सिखाए थे और क्रेमर्स रूल सिखाए थे, तो क्रेमर्स रूल आया बना लिए, लेकिन मैट्रिक्स मेथड से बना नहीं पाए। तो उस दिन के बाद से हम अब सारा नमूने बता देते हैं कि आपको इनवर्स मेथड बोले, इन्वर्सन मेथड बोले, मैट्रिक्स इन्वर्सन मेथड बोले, मैट्रिक्स मेथड बोले, सब का मतलब क्या है? एक ही है। क्या नाम है तुम्हारा? उदय, सर्वोदय, उदय। बैठो। अब तुम्हारा नाम उदय है तो कोई उदैया भी बोलता होगा, तो उदैया बोले, उदय बोले, और कुछ बोलता होगा क्या? इसका नाम से दो तीन नाम नहीं बनेगा, है ना? उदौआ बन जाएगा, उद्धव ठाकरे, उदय। ते, तेरा क्या नाम है? अतुल, अतुलवा बोल देता होगा। तो अतुल मेथड बोलेगा तो दूसरा चीज, अब अतुलवा मेथड बोलेगा तो दूसरा चीज हो जाएगा, सेम चीज है। तो भाई ये कुछ भी नाम अलग अलग बोले तो आपको नाम से डरना नहीं, सब वही मेथड है। तो फर्स्ट सेमेस्टर में तुमको टोटल दो मेथड सीखना है, एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना। कितना मेथड? दो। एक क्रेमर्स जो हम इससे पहले सिखा चुके हैं, उसमें बहुत इजी था, खाली डिटर्मिनेंट निकाल के काम हो जाता था। तो नहीं सीखे हो तो मेरा वो वीडियो से भी सीख लेना, या हम एक बार फिर से सिखा देंगे, क्योंकि बहुत मेन चीज है। क्योंकि करण अर्जुन दो गो था ना, करण और अर्जुन, तो बुढ़िया को दोनों को विश्वास था ना कि दोनों आएगा। तो उसी तरह हमको विश्वास है कि एक क्रेमर्स रूल भी आएगा और एक इनवर्स मेथड भी आएगा। तो ये दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो चलो सीखते हैं बाबू हम लोग। और तू लोग जब थर्ड सेमेस्टर में जाएगा, अभी बच्चा जो तुम्हारा सीनियर जो थर्ड सेम में है तो उसको हम जल्दी में ही पढ़ाने वाले हैं, तो तीन मेथड उन लोग को और सिखाएंगे। फर्स्ट सेम में कितना मेथड और सेकेंड में नहीं सिखाया है, लेकिन तीसरा सेमेस्टर में जाओगे तो कितना मेथड? तीन मेथड। टोटल कितना हो गया? तो डिप्लोमा में टोटल आपको पांच मेथड से सीखना है। और जब हम बीटेक में पढ़े तो बीटेक में दो गो मेथड और सीखे, तो कितना हो गया? सात। तो हम एक्स वाई जेड का वैल्यू सात मेथड से बता सकते हैं। बात समझ गया? और जो बीटेक वाला मेथड था वो आठ पेज में आता है आंसर, एक्स वाई जेड का वैल्यू कितना पेज में? आठ पेज में। और उसमें सोलह नंबर का एक क्वेश्चन आता है, चौदह का। हम लोग के टाइम में सत्तर का एग्ज़ाम होता था बीटेक में, और पाँच क्वेश्चन चौदह चौदह का सत्तर। तो एक क्वेश्चन कितना का था? चौदह का था। तो आठ पेज में बनता था, ठीक है? तो आप लोग दो मेथड तो अभी फ़र्स्ट सेम वाला में ही सीख लेना, और बहुत जल्द इस वीक में हम थर्ड सेम के लिए भी वो तीन मेथड सिखाने वाले हैं। तो वो तुम लोग के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन तुम लोग सीख लेना, ठीक है? तुम लोग सीख लेना, हवा बनाने के लिए काम आएगा कि भाई एक्स वाई दो मेथड से पूछा, हम लोग पांच पांच मेथड बना देंगे, ठीक है? चलो देखो, एक क्वेश्चन कोई भी ले लेते हैं, किताब का ही क्वेश्चन ले लेते हैं। और एक चीज और, कैलकुलेटर अलाउ है आपको एग्जाम में, और कैलकुलेटर से हम एक मिनट में बनाने सिखा देंगे। ये क्वेश्चन कितना मिनट में? और एक मिनट हम ज्यादा बोल रहे हैं, एकदम स्लो स्लो टिपेंगे तो एक मिनट के अंदर में एक्स वाई जेड का आंसर आ जाएगा। बात समझ गया? तो हम एक दिन सिखा भी देंगे, और उस जानना जरूरी है, क्योंकि आंसरवा अगर हमको पहले से मालूम रहेगा ना, तब तो हम गलत कभी बना ही नहीं पाएंगे। वो तो तुम लास्ट में आंसर पहले लिख के रख देंगे, ठीक है, कि यही आंसर आएगा ही आएगा। तो एक क्वेश्चन है टू एक्स प्लस वाई, तीन नहीं दूसरा ले लेते, कोई दूसरा क्वेश्चन लेते, मज़ेदार क्वेश्चन नहीं, इजी क्वेश्चन है, हम थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन देना चाह रहे हैं। इसमें लगता है कि होगा ही क्वेश्चन। ये भी ठीक है, इसी को बना लेते हैं। X plus Y plus Z बराबर तीन, या अपने से भी हम ले सकते हैं कोई question. X plus Y plus Z बराबर तीन और x plus Two y plus three z बराबर है चार। के को इक्वेशन होना चाहिए? तीन इक्वेशन। देखो मैट्रिक में पढ़ा था linear equation in two variable x और वाई, तो दो गो इक्वेशन था, और इसमें एक्स वाई जेड के गो वेरिएबल है? तीन गो, तो के गो इक्वेशन होना चाहिए? तीन गो। और एक्स वाई जेड के बाद तो कुछ है ही नहीं है, इसका मतलब तुम समझ जाओ कि बीटेक उटेक तक तीन वेरिएबल पढ़ना रहता है, तीन वेरिएबल से बेसी पढ़ना नहीं रहता है। तो अगर चार वेरिएबल रहेगा तो के गो इक्वेशन होना चाहिए? चार होना चाहिए। तो ये दो गो इक्वेशन हुआ। तीसरा है x plus four y plus nine z बराबर छ। ठीक है बाबू, ये है आपका क्वेश्चन। ठीक है, तीन गो इक्वेशन दिया हुआ रहेगा, तीन गो इक्वेशन, इक्वेशन वन, इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री। तो ये तीनों इक्वेशन से हमको क्या निकालना, एक्स वाई जेड का वैल्यू। तो अगर बोलता क्रेमर्स रूल, क्या बोलता, तो कौन सा मेथड से बनाते? क्रेमर्स रूल से। और क्रेमर्स रूल से हम बहुत ही इजी वे में सिखाएं। आप में से कितना लोग सीखा था? तू लोग देखवे नहीं करता वीडियो वगैरह, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। तो क्रेमर्स रूल से हम सिखा चुके हैं ऑलरेडी। आप में से जल्दी से जो ऐप में देख रहे हैं, जल्दी से कमेंट में बताइए, आप में से कितना बच्चा इसको क्रेमर्स रूल से बना सकता है? आप में से कितना बच्चा इसको क्रेमर्स रूल से बना सकता है? बहुत ही इजी वे में सिखाए थे, यूट्यूब पर भी सिखाए थे। तो बहुत सारा बच्चा, निखिल सिंह, अफ्ताब, बदमाश अहिर, वो थोड़ा सा नाम चेंज करवा लो मेरे से, है ना, बदमाश तुम रहो भाई, तुम जाते के बदमाश बना रहा है, तो नाम चेंज करा लेना, आज मुझे मैसेज कर देना, हम नाम चेंज कर देंगे। कंचन जी बोल रही है कि हम बना सकते हैं। सौरभ डे, मंसूर भाई, प्रिंस गुप्ता, अलीसा सिंह, सुधांशु, बिट्टू, बबी कुमार गुप्ता, लगभग बच्चा बोल रहे हैं, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि हाँ सर क्रेमर से हम लोग बना सकते हैं। यूट्यूब वाला देखते हैं कमेंट, यूट्यूब में कौन कौन बना सकता है। ये लाइव क्लास यूट्यूब पर भी चल रहा है, लेकिन ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, बस अब आज लास्ट है, अब आज के बाद यूट्यूब पे क्लास नहीं होगा। इसमें जल्दी से बताओ। दिव्यांशु जी, यूट्यूब पर दिव्यांशु जी बोल रहे हैं कि हम सर बना सकते हैं। शमशेर जी बोल रहे हैं बना सकते हैं। विशाल कुशवाहा जी, लगभग बच्चा इसमें भी यूट्यूब पर भी बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि हाँ सर हम लोग बना सकते हैं। एक बच्चा बोल रहा आरा जिला से है सर, आरा जिला, आरा जिला घर बा, कौन बात के डर बा। चलो, तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि बना सकते हैं, लेकिन आज हम लोग क्रेमर्स रूल तो नहीं सीख रहे हैं। जो बच्चा क्रेमर्स रूल वाला वीडियो देखना चाहते हो तो देख सकते हो, यूट्यूब पर मिल जाएगा, ठीक है। चलो, तो आज हम लोग इसको कौन सा मेथड से सीखना है? Inverse method. Inverse method. तो इनवर्स मेथड से हमको एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है। तो पिछले क्लास में शायद यूट्यूब पर वो क्लास नहीं हो पाया था, वो ऐप में ही हुआ था। ऐसे यूट्यूब पर भी इनवर्स निकालने हम सिखाए हुए हैं, बहुत पहले का वीडियो होगा। तो इनवर्स पहले आपको निकालने जानना होगा। जो बच्चा इनवर्स निकालने नहीं जानता है वो इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो ऐप में तो बहुत सारे बच्चे को हम पिछले क्लास में एकदम दूध भात की तरह इनवर्स निकालने सिखाए थे, ठीक है। अब एक बच्चा बोला सर हम औरंगाबाद जिला से हैं, सबके जिले के आज नाम लेते रहते हैं ना, ठीक है। चलो, तो आज हम लोग इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालेंगे और उसके लिए पहला मकसद क्या है हमको कि भाई इनवर्स जानना होगा तभी बन पाएगा। तो जो इनवर्स नहीं सीखा प्रयास करते हैं, ऐसे इनवर्स में आज ज़्यादा टाइम हम देंगे नहीं, इनवर्स मेथड से हमको एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है। तो इसके लिए देखिए बाबू क्या नियम कानून है ये समझो। देखो ये देखो हमको एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है, तो देखो एक मेथड ये समझना, ऐसे लिखना होगा, ए को गुना करेंगे हम बड़का एक्स से और बराबर लिखेंगे बी।
ठीक है, ए को गुना करेंगे एक्स से और बराबर लिखेंगे बी। अभी बोलोगे सर ये ए क्या है, ये एक्स क्या है और ये बी क्या है। ये फॉर्मूला है एक तरह से। ए को किससे गुना करना है, एक्स से, और बराबर क्या लिखना है, बी। अब तुम बोलेगा सर ये ए क्या है, एक्स क्या है, बी क्या है, जान जाएँगे तो काम मेरा हो जाएगा। ठीक है। अच्छा एक बात बताओ बाबू, ये एक्स का अगर हमको वैल्यू निकालना है तो क्या आएगा, बी, और ये ए गुना वाला कहाँ जाएगा, भागा में, यानी बी बाई ए। अच्छा एक बात बताओ बाबू, ये जो बाई में ए है, यानी ए का पावर कितना है, वन है, तो ए का पावर वन है, हम इसको ऊपर ले जाना चाहते हैं तो क्या होगा, ए का पावर माइनस वन, ए का पावर माइनस वन, और ये क्या है बाबू, बी। यानी x बराबर क्या आ गया मेरा, x बराबर आ गया a का पावर माइनस वन, और a का पावर माइनस वन के तो इनवर्स बोलते हैं, यानी a इनवर्स b। बात समझ में आ गया? यानी x का वैल्यू, ये x कौन है, बड़ा x है, तो बड़ा x बराबर क्या आया, a इनवर्स b। तो a इनवर्स निकाल देंगे और उसको b से गुना कर देंगे, मेरा x y z का वैल्यू आ जाएगा। क्योंकि इनवर्स मेथड है तो a जो गुण भागा में a है वो ऊपर जाएगा ही जाएगा, हमको क्योंकि a इनवर्स निकालना है। ठीक है, तो अभी तक पूरा मजा नहीं आया होगा। अभी देखो हम इसको अभी मिटाते हैं, अभी ज्यादा दिमाग मत लगाओ, सब चीज भूल जाओ। क्या है फॉर्मूला, a को किससे गुना करेंगे, ये कौन वाला x है, छोटा x नहीं है, बड़ा x, बराबर क्या, b। तो a को गुना कर रहे हैं x से और बराबर में लिखे हुए हैं b। अभी जो a है ना बाबू, a, ये जो a है, a जो है क्या है बाबू, a, a के जगह में लिखो, एकदम ध्यान से देखना, जो x y z का कोफिशिएंट है, किसका कोफिशिएंट, अरे x y z से जो चिपका हुआ है वही ए मैट्रिक्स हो जाएगा। तो x के आगे कुछ नहीं है तो क्या है, वन, y के आगे कुछ नहीं है तो, और z के आगे कुछ नहीं है तो, अरे जिसका कोई नहीं उसका ऊपर वाला, x के आगे कुछ नहीं है तो, दूसर का इक्वेशन तो दूसर का लाइन में डालना है। वाई के आगे टू तो टू, अच्छा वाई के आगे टू है तो टू लिख दिए। जेड के आगे तो थ्री है तो यहाँ फोर लिख देंगे, थ्री है तो थ्री, ज्यादा दिमाग लगाना नहीं। फिर कौन सा लाइन है, तीसर का लाइन है। एक्स के आगे कुछ नहीं है तो अच्छा दोनों बार एक्स के आगे कुछ नहीं था तो वन लिखे, तो तीसरका में जीरो लिख देते हैं। अपना दिमाग नहीं लगाना है, ऐसा नहीं कि भाई दोनों में वन वन लिखे तो इसमें अपने मन से कुछ और लिख देते हैं, दिमाग ही नहीं लगाना। एक्स के आगे कुछ नहीं है तो वन, नए में हैंग करने लगा वन। वाई के आगे कुछ नहीं है तो कुछ नहीं कैसे है, है वाई के आगे फोर है तो फिर जेड के आगे क्या है, नाइन। अच्छा नाइन है तो एट लिखने का नियम है, ऐसा कोई नियम हो ही नहीं सकता। नाइन है तो एट कैसे लिख देगा, बच्चों लोग अपने मन से लिखने लगता है, इसीलिए बता रहे हैं। कितना यहाँ होगा, नाइन हो गया। तो ये ए क्या है मेरा पता चल गया, पता चल गया। अब मेरा कौन है, ई वाला एक्स, बड़ा वाला एक्स। तो एक्स क्या है भाई, एक्स कुछ तो होगा ना। तो हम क्या बोले थे, एक्स का वैल्यू निकालना है, कौन वाला एक्स, बड़ा वाला एक्स। तो एक्स का वैल्यू है मेरा एक्स वाई जेड, इसलिए हम बार बार उसको बड़ा वाला एक्स बोल रहे हैं। तो एक्स का वैल्यू क्या है मेरा, एक्स वाई जेड। तो ए भी पता चल गया क्या है, बी भी पता चल गया क्या है। अब कौन बचा, सॉरी ए पता चल गया, एक्स पता चल गया, अब कौन है, बी। तो बी कौन है भाई, बी कौन है, मैं तो ये देखना है कि बी कौन है। अच्छा एक बात बताओ, चार गो गया दोस्त यार शादी में खाए और तीन गो के खिलाया पिलाया, एक गो के नहीं खिलाएगा, तो ऐसे सही नियम कानून है? ये तो भाई बेइज्जती की बात है। जब खिलाना है तो चारों के खिलाओ। तो ई सब का कोएफिशिएंट तू ले लिया, लेकिन बराबर के उस साइड जो यहाँ तीन है, चार है, छः है, ओकरा कोई वैल्यू नहीं देगा, तो उसको वैल्यू देना पड़ेगा ना। तो वही है मेरा बी। बी कौन है, तीन चार छः। बी है मेरा तीन चार और छः। कोई दिक्कत? यानी अच्छा ये मैथ हम सिखा रहे हैं, ये क्वेश्चन, तो क्या इनवर्स मेथड से बोलेगा, कोई और क्वेश्चन दे देगा तो हम लोग डर जाएंगे? अरे उसमें भी ए वही रहेगा जिसका एक्स वाई जेड का कोएफिशिएंट, और एक्स मेरा हमेशा एक्स वाई जेड रहेगा।
तो ऐसा मत सोचो ना, जैसे आज मान के चलो ये एक घंटा का क्लास होगा और एक घंटा में हम ये एक ही न्यूमेरिकल सॉल्व करा पाएंगे। तो कुछ बच्चा क्या बोलता मालूम है, सर एक घंटा में एक क्वेश्चन। तो भाई हम क्वेश्चन नहीं सिखा रहे हैं, हम ये मेथड सिखा देना चाह रहे हैं अच्छा से, और नहीं तो जल्दी जल्दी में चार गो क्वेश्चन करा दिए, अब पांचवा क्वेश्चन आया तो आपसे नहीं बना। एक एक क्वेश्चन सीखो, लेकिन इतना धांसू तरीके से सीखो कि दूसर का एक को सीखने के भी जरूरत। हम एक को सीख लेते थे और एक को क्वेश्चन प्रैक्टिसो नहीं करते थे, बस एक को बना लेते थे। जैसे एक को क्वेश्चन मास्टर साहब मान लो सिखाए तो दूसरा क्वेश्चन अपने से हम लिए और उसको क्या कर लिए, बना लिए। और अगर बिना फंसे मेरे से एक बार में बन गया तो बस मेरा काम। अब तीसरा क्वेश्चन हम प्रैक्टिस नहीं करते थे, तो ये हम नहीं करते तो तू लोग भी ऐसा मत करना। तो सच्चाई है कि हमको तो गुरुजी भी नहीं सिखाए थे, हम तो खुद खुद से सीखते थे। और तू लोग को भी यही आदत डालना पड़ेगा कुछ दिन के बाद, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ रहा है? तो अभी तक तो टेंशन नहीं है। अब हमको निकालना क्या है भाई, एक्स वाई जेड का वैल्यू, यानी ये वाला बड़का एक्स का वैल्यू। तो जल्दी से बताओ कैसे निकलेगा बड़का एक्स का वैल्यू। यही वाला करेंगे, पीला वाला मेरा, पीला वाला क्या है, एक्स बराबर क्या, ए नीचे गया तो उतना बी बाई नहीं करेंगे, हम सीधे लिखेंगे ए इनवर्स बी। एक्स बराबर क्या, ए इनवर्स बी। अब इस पेज को हम क्या कर रहे हैं, कॉपी कर लिए, एक्स बराबर क्या, ए इनवर्स बी। अभी क्वेश्चन क्वेश्चन हम डिलीट करेंगे। अरे तब कॉपी करने से क्या फायदा हुआ। हाँ तो x बराबर क्या है बाबू मेरा, ए इनवर्स बी। तो ये x की जगह मेरा क्या है, x Y Z. ये मेरा है x बराबर क्या है बाबू, a का इनवर्स, और यहां क्या है बाबू, b। तो a का इनवर्स, देखो पावर माइनस वन लिख दिए। अभी क्या था वैल्यू तू लोग बता दो, तो लिखा है कोई? नहीं लिखा, नहीं लिखा तो यहां से हो जाएगा एक एक एक, एक सौ ग्यारह, एक सौ तेईस, एक सौ उनचास, एक सौ ग्यारह, एक सौ तेईस, और ई वाला कितना था? तीन चार छः, तीन चार छः, यही है ना बाबू। तो ये, ये मेरा क्या है, यही तो ए था, तो ए का क्या निकलना है, पावर माइनस वन, यानी ए का इनवर्स। और जो मेरा पिछला क्लास देखा है उसको पता है कि ए का इनवर्स कैसे निकलता है, यानी ओवरऑल मेरा ये क्या है, x बराबर क्या, ए इनवर्स बी। तो ये जो ए है मेरा उसी का क्या निकालना है, इनवर्स। तो ए का इनवर्स निकाल के किससे गुना कर देना है, बी से गुना कर देना है। ठीक है, तो जल्दी से हम इस क्वेश्चन को क्या पहले करते हैं, क्या निकालते हैं, इनवर्स, ए का इनवर्स। कॉपी किए, ये मेरा क्या है, ए है, ये मेरा क्या है, ए, ए नाम का मैट्रिक्स है और इसी का हमको क्या निकालना है, इनवर्स। तो देखो यहां समझो, जो पिछला क्लास नहीं देखा है उसको भी हम कोशिश करते हैं बताने का। इनवर्स निकालने के लिए क्या था फॉर्मूला मेरा, ए इनवर्स बराबर वन बाई ए का डिटर्मिनेंट और गुना में एडजॉइंट। ये फॉर्मूला है ए इनवर्स का। ए इनवर्स का क्या फॉर्मूला है, वन बाई डिटर्मिनेंट ए और गुना क्या, एडजॉइंट। ठीक है, पिछले क्लास में चीख चीख के हम बता रहे थे कि बाबू जो इनवर्स नहीं सीखेगा, इनवर्स मेथड से एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालने नहीं सीख पाएगा। तो देखो आया ना, ए का क्या निकालने, इनवर्स। और इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहला काम ए का क्या निकालो, डिटर्मिनेंट। उसके बाद क्या निकालो, एडजॉइंट ए। और एडजॉइंट ए निकालने के लिए सबसे पहले हमको निकालना पड़ता है को फैक्टर या माइनर। तो जो भी को फैक्टर या माइनर आएगा फिर उसको क्या करना पड़ता है, ट्रांसपोज। तो जैसे ही उसको ट्रांसपोज कर दिया वो हो गया एडजॉइंट। तो वन बाई डिटर्मिनेंट ए गुना एडजॉइंट ए कर दो, आ गया ए इनवर्स। और जो भी ए इनवर्स आएगा उसको बी से क्या करना पड़ेगा, गुना। तो हमको लगता है थोड़ा थोड़ा ब्रेन तुम लोग का भारी फील होने लगा होगा। ठीक है, तो कुछ देर में हम इसको पहले बना देते हैं, उसके बाद एकदम चुटकी में फिर से आसान हम फील कराएंगे, एकदम तुरंत आसान फील कराएंगे। तो पहले इसका ए का क्या निकालो, डिटर्मिनेंट। ए का डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं ए का डिटर्मिनेंट? तो ए का डिटर्मिनेंट निकालने हम बोले थे कि आप पहला रो से भी बना सकते हो, इसको बोलते हैं ये है पहला रो, ये है दूसरा रो, ये है तीसरा रो। तो पहला रो, दूसरा रो, तीसरा रो किसी से भी बना सकते हो, या रो छोड़ो तुम कॉलम से भी बना सकते हो, पहला कॉलम, दूसरा कॉलम या तीसरा कॉलम से भी बना सकते हो। पहला रो से बनाते हैं तो क्या नियम था बाबू, रो वाला में क्या नियम था मालूम है ना? पहला plus minus plus minus plus minus plus minus plus, ये ध्यान रखना है। तो पहला क्या था बाबू? प्लस वन, वन निकालो, वन वन निकाल दिए। दूसरा क्या बाबू? माइनस में क्या? वन। तीसरा क्या बाबू? प्लस में हो गया यहां तक। अब था कि बॉक्सवा में क्या डालें, तो क्या बोले थे कि जिस रो को लेगा वो रो में तो पूरा गोली चल जाएगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। और फिर जिसको लेगा, जैसे देखो इसमें देखो वन, वन को लिए, ये पहला रो लिए तो पहला रो खत्म, और वन को लिए तो वन के सामने खत्म। सिर्फ के को बचना चाहिए, चार को चीज बचना चाहिए, चार को एलिमेंट बचना चाहिए, दो तीन चार और नौ। और इसमें आपस में क्या करना पड़ता है? तलवार को अथी करना पड़ता है। कैसे के पहले वो तुमको ऐसे भोंका तलवार, तो तुम उधर के उसको नौ को किससे? दो से, नौ दूनी अठारह। और देखो हमेशा उसमें घटाते हैं, हमेशा घटाते हैं, चार तिया। देखो बाबू जो इनवर्स निकालने नहीं सीखा है वो इनवर्स मेथड सीखने का प्रयास करोगे बाबू, पूरी तौर पे कभी सीख नहीं पाओगे, क्योंकि इन्वर्सन निकालने में तुमको अजीब लगेगा, ठीक है। तो जो भी बच्चा आज मेरा वीडियो देख रहे हो सीख पाया, मान लो फिफ्टी परसेंट सीख पाया, तो इनवर्स वाला वीडियो देख लो, हंड्रेड परसेंट तुम सीख जाएगा। ऐसे लास्ट में हम तो अभी प्रैक्टिस कराएंगे ही कराएंगे। दूसरा क्या है बाबू, हो गया। अब ये वाला, अब की कौन लिए बाबू, वन, ये वाला लिए ना, इसको लिए अब इसको, तो पहला रो तो खत्म है ही, इसके नीचे भी खत्म। क्या बचा, वन थ्री वन नाइन। फिर तलवार भोको क्रॉस, नौ को किससे, एक से, नौ माइनस एक को किससे, तीन। फिर यही काम, ये वाला वन किसका, फिर किससे, इति सर का लिया। अच्छा पहला रो लिए हैं तो पहला रो तो हमेशा खत्म है, जो रो लोगे वो पूरा खत्म हो जाएगा। आज वन लिए ना तो वन पे बैठ जाओ और इधर भी गोली मार दो, बम गिरा दो, चार को बचा। कैसे करेगा तलवार, चार को एक से, हमेशा पहले इधर फिर इधर, ठीक है। तुम अगर इधर के है तो पहले वो तुमको तलवार भोकेगा तबे तुम भोंकना, ठीक है। तो चार को एक से चार माइनस एक को दो से, और बीच में हमेशा माइनस फॉर्मूला का है। ये जो माइनस होता है ये क्या किसका होता है, फॉर्मूला। चलो सॉल्व करो, अठारह बारह गया छः, छः कम छः, छः, छः माइनस वन माइनस, अरे ये छः हुआ, छः को माइनस वन से गुना तो माइनस छः, वो दो, दो को एक से गुना तो कितना है बाबू, छः में छः खत्म, टू आया। एक बात ध्यान रखना, ए इनवर्स का वैल्यू कभी भी जीरो नहीं आना चाहिए। जीरो आ जाएगा तो क्या होगा मालूम है, वन बाई डिटर्मिनेंट है, सॉरी डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। अगर डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो हो गया तो वन बाई जीरो क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा, अपरिभाषित हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। बाई में कभी भी, अरे तुम लोग नहीं सिखाता नंबर सिस्टम कि हमेशा कोई भी नंबर मान लो टू बाई थ्री चलेगा, लेकिन अगर इसको टू बाई जीरो लिख देंगे तो, तो बाई में जीरो नहीं होना चाहिए, यानी डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। अगर जीरो हो गया तो या तो तू गलत बना रहा है और या तो खुश हो जाओ, मैथ बनाने की जरूरत नहीं है, तुम लिख देना कि डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो है इसीलिए मैथ नहीं पॉसिबल ही नहीं है, बनबे नहीं करेगा, तो तुमको फ्री फोकट का नंबर मिल जाएगा। लेकिन हम, हम एक बार बना रहे थे परीक्षा में, जीरो आ गया, पूरा खुश हो गया कि चल अब चार पांच पेज नहीं बनाना पड़ेगा, खाली डिटर्मिनेंट में जीरो आ गया। तो अधिकतर क्वेश्चन वैसा देता नहीं है, अधिकतर क्वेश्चन देगा जो जीरो नहीं आएगा। जीरो आ जाने से तो मैथ में नहीं बनेगा, क्लियर। तो खुश मत हो जाना कि तुम्हारा जीरो आ रहा, तो तुम समझ जाना कि तुम्हारा कैलकुलेशन क्या है, तो एक आध बार थोड़ा कैलकुलेशन कर लेना, ठीक है। तो ये दो आ गया, तो अब आगे हम लोग बढ़ेंगे। डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना आ गया, दो। अच्छा डिटर्मिनेंट तो निकाल लिए, इसके बाद क्या निकालना है, एडज्वाइंट ए। और एडज्वाइंट ए निकालने के लिए पहले निकालना पड़ता है को फैक्टर ऑफ। अभी क्या होता है ये भी समझ में आएगा।
cofactor of A. कुछ लोग इसको क्या बोलते हैं, माइनर ऑफ ए भी बोलते हैं। अभी को फैक्टर माइनर कैसे निकलता अभी तुरंत समझ में आ जाएगा, मजा आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। अच्छा एक बात बताओ, तो पिछले क्लास में भी बताए थे कि ये जो है ना बाबू, ये वन, कोई तुमसे पूछेगा ये वन कहाँ है, तो तुम बोलेगा ठीक ऊपर में, तो बोलेगा ठीक ऊपर में, ये भी ठीक ऊपर में, ये भी ठीक ऊपर में, ठीक ऊपर में कोनवा में, तो ठीक ऊपर कोनवा में ये भी है, ये भी है, तो ठीक ऊपर में, दाएं में, बाएं में, तो ये सब थोड़ा मजा नहीं आता। तो इसके लिए स्पेशल एड्रेस है, ये पहला रो में है और पहला कॉलम में है, तो इसको क्यों ना बोल दिया जाए, सबको ए बोल दो, ए ए ए ए, सब ए ही है, और बोल दो ये पहला रो पहला कॉलम, तो पहले रो बोल दो वन और कॉलम बोल दो वन, तो ए वन वन बोल दो। ये पहला रो और दूसरा कॉलम, तो ए वन टू बोल दो। शुरू में हमेशा रो बोलते हैं फिर कॉलम बोलते हैं। तो इसीलिए इसका एक्यूरेट जो एड्रेस बनाया गया है वो ऐसे है, देखो A one one, A one two, A one three. नियम यही पढ़ने का है, लेकिन मेरे सामने ए ग्यारह बारह तेरह बोल सकते हो, बात समझा, मेरे सामने बोल सकते हो क्योंकि हम वो बोलते हैं, तुम भी बोलो। लेकिन जो तो प्रोफेसर है, बड़का बड़का जो प्रोफेसर, उसके सामने तुम A one one A one two के जगह ए ग्यारह बारह तेरह बोल दिया तो बमक के फायर हो जाएगा तोरो पे, और बोले के सिखाया है, तो हमारा नाम लिया तो हमरो बमक जाएगा। तो ऐसा नियम नहीं है। अब हम तो इसको बोल देते हैं इक्कीस, अच्छा ये रो नंबर दो है और कॉलम नंबर वन, ये रो नंबर दो है और कॉलम नंबर दो, तो ऐसे कर दो। ये रो नंबर तीन है, इकतीस बत्तीस तैतीस। तो ये सबका को फैक्टर का मतलब इसका जगह पे क्या होगा, इसका जगह पे क्या होगा, ये आपको बताना रहता है। कहाँ कहाँ, ग्यारह बारह तेरह इक्कीस बाईस तेईस। थक जाता है बच्चा लोग करते करते। ए इकतीस, ए बत्तीस, ए तैतीस। अब बोलेगा सर ये सब जगह क्या भरे सर, क्या भरना है? तो क्या भरना है, ए का इनवर्स। ए क्या था बाबू, ए मेरा क्या था, क्या था ना, वन वन, एक सौ ग्यारह के बाद था एक सौ तेईस, एक सौ उनचास, देखो क्या करना है, ए वन वन बहुत आसान से बता देगा, कोई टेंशन नहीं होगा। तुम चाहेगा तो इसको थोड़ा सा एक दो लाइन में भी बना सकता है, जैसे ए वन वन हम डायरेक्ट लिख देंगे। देखो कैसे, ए वन वन कौन है ए वन वन बाबू, ये वाला है, तो जिसके बारे में बात होगा उस पर जाके बैठ जाना और मशीन गन लेना, एकदम पूरा सोजे भूंज देना, और फिर इधर से सोजे भूंज, मतलब एक को छोड़बे मत करना, चार गो खाली बचेगा गलती से, इधर भूंज दिया, इधर भूंज दिया, ये गो बचा, चार गो बचा, क्या क्या, टू थ्री फोर और तो मशीन गन भूंजने के बाद भी जो बच गया उसको क्या चीज से भोग देना है, तलवार से, छोड़ना नहीं है। ठीक, तो जल्दी बताओ कैसे क्या करेगा, तलवार कैसे चलाएगा, नाइन किससे, टू से, और फोर किससे, तो करो नौ दूनी, तो तुम यहां दिखा सकता है अठारह माइनस कितना, चार तिया बारह, तुम दिखा सकता है। हम डायरेक्ट शॉट मार दे रहे हैं, अठारह माइनस बारह छह, हम डायरेक्ट छह लिख दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन तुम दिखा सकता और तुम ज्यादा तेज है और ज्यादा तेज है तो तुम ऐसे भी दिखा सकता है, ये है क्या, ये मेरा ए थ्री थ्री है, ये मेरा ए टू टू है, तो तुम दिखा सकता है ए थ्री थ्री गुना A two two minus A three two Guna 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 A to three, ऐसे भी कर सकता है। अगर इतना करेगा तो तुमको तो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, आठ नंबर तो दिया जाएगा, नोबेल पुरस्कार दिया जाएगा, उतना करने की जरूरत नहीं। तुम इतना दिखा देगा काफी है, ऐसे नौ दूनी अठारह ये दिखा देगा काफी है, ऐसे नौ इंटू टू माइनस चार इंटू थ्री, इतना अगर लिख दिया सफिशियंट है, इससे ज्यादा लिखने की जरूरत। और ये कितना आया, इतना काफी है, ठीक है। और डायरेक्टो छह लिख देगा तो तोरा कोई बिगाड़ नहीं सकता है, देगा नंबर जल्दी से, लेकिन डायरेक्ट नहीं लिखना, एक लाइन लिख देना ना, अठारह माइनस छः, अठारह कैसे आया वो लिख देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है, ए बारह, ए बारह हमारे सामने बोलना, जनता मुंह से स्लिप हो जाएगा कहीं भी तो घबरा जाएगा। ए वन टू, ठीक, कितना है ये वाला बाबू, रुक जाओ, जिसको लेते हैं बाबू, जिसको लेते हैं, देखो यहाँ गोली लिए, इस, इस पे बैठ गए, सामने सामने गोली मारना है, ये सामने गोली मार दिए, अरे तरीके तो, तो दूसरा ये तो, ये तो मिसाइल गिर गया, गोली मारना था, मार दिए गोली। ठीक, अब सुनो, टेपर गोली मारने का कोई है क्या स्कीम? नहीं, टेपर मारने का स्कीम नहीं है। तो हम तो बोलेंगे जिस रो को लेते हो रो पूरा खत्म हो जाता है, तो यहाँ से ऐसे भी गोली चला देना, इधरों मार देना, इधरों मार देना, ठीक है। अरे जिस रो को लोगे वो पूरा खत्म हो जाएगा और उसका कॉलम पूरा खत्म हो जाएगा। सिंपल से, जिस रो को लिए हो रो खत्म और उसका कॉलम खत्म, बाकी चार को बचेगा। कौन कौन बचा? एक तीन एक और नौ। आ कैसे तलवार भोंकना है जानते हो तुम, कैसे करेगा? नौ एकम नौ और एक तिया तीन, नौ में तीन घटा दो, फिर से छह आया। चलो अब तीसरा का बताओ बाबू। अब तुम एक्सपर्ट हो जाएगा ना तो बार बार उतना ये वाला है ना, ये खत्म ये खत्म, बाद में तुम औरली ये काम को कर सकता है। ऐसे देखेगा ये खत्म ये खत्म, बार बार चीसने का तुमको जरूरत, एक्सपीरियंस हो जाएगा तब। ये कितना है? चार दो, चार में दो घट गया। तो एक काम करो बाबू, अब इतना हम अकेले करेंगे तो तू लोग अकेले एक गो एक गो करो ना, कोई ए टू वन कर लो, कोई ए टू टू कर लो, कोई ए टू थ्री कर लो, लेकिन गलती नहीं करना। गलती हल्का सा हुआ तो मैथवा गलत बन जाएगा। ए टू वन कितना आएगा? ए टू वन कितना आएगा? ए टू वन ये वाला, तो ये रो खत्म, ये सॉरी ये कॉलम खत्म, ये रो खत्म। नौ माइनस चार, नौ में चार घटा पांच। जल्दी से सारा बच्चा बताइए ए टू टू कितना होगा, जल्दी से बताइए। ए टू टू आठ आया पक्का ना? चलो तो देखते हैं आठ आता है कि नहीं। यहाँ क्या था? हाँ कितना बच्चा बोला ए टू टू आठ आया बोला। ये वाला, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, नौ एकम नौ, एक एकम एक, नौ में एक घट गया आठ। हाँ बिल्कुल सही है। Samar Raj A two one बोल रहा है कितना? पांच। ए टू वन पांच तो है। अरे आगे बताओ। ए थ्री टू एक बच्चा बोल रहा है टू है। ए थ्री टू ये वाला, ये वाला बच्चा बोल रहा है मेरा कोई की टू है। और एक बच्चा बोला मेरे पास मैथ का एक इक्वेशन है, कोई सॉल्व करेगा? दे दो, हम ही सॉल्व करेंगे, यहाँ लास्ट में सॉल्व करेंगे। चलो जल्दी जल्दी, ए थ्री थ्री वन बोला बच्चा एक, ए थ्री थ्री वन बोला, ए थ्री वन वन और A two three, A two three three. तू लोग पे विश्वास करके लिख दिए हैं, गलती होगा तो हमारा रिस्क नहीं है। चलो अब देखो, इतना करने के बाद साइन वाला नियम करना पड़ेगा। साइन वाला नियम नहीं ना किए, अरे ई वाला नहीं करेगा। पहला plus minus plus minus plus minus plus minus plus, ये करना पड़ेगा ना। तो प-, सिर्फ चेंज कौन करेगा? ये वाला डायमंड, एक दो तीन चार। Minus is the virus of a mathematics. जैसे कंप्यूटर में वायरस आ जाता है तो कंप्यूटर हैंग करने लगता है, मोबाइल में भी आ जाता है तो गड़बड़ा जाता है। उसी तरह मैथ का वायरस कौन है? माइनस। माइनस को प्लस बना देता है, प्लस को माइनस बना देता है, ठीक है। तो देखो तो बाबू, ये प्लस में तो क्या बन गया, उसके बाद ये वाला, ये प्लस में तो ये वाला, ये वाला, बस ज्यादा दिमाग मत लगाओ, वही चार गो चेंज होता है, डायमंड, डायमंड शेप, ये वाला शेप, ठीक है। तो ये जो आया बाबू, इसको क्या करो, को फैक्टर ऑफ ए जो आया इसको लिख दो, पहले पहले लिख दो बाबू इसको। को फैक्टर ऑफ ए क्या आया, को फैक्टर ऑफ ए क्या है, सिक्स सिक्स, और ये माइनस सिक्स है, two, minus five, eight, minus three, one, minus two. ये मेरा क्या आया, को फैक्टर ऑफ ए। और हम बोले हैं कि निकालना हमको एडजॉइंट ए, क्या निकालना है? तो देखो बाबू देखो, हमको तो निकालना है एडजॉइंट ए, तो एडजॉइंट ए निकालने के लिए ये जो को फैक्टर ऑफ ए आया है ना, इसको करना पड़ता है ट्रांसपोज। अभी ट्रांसपोज वर्ड से नया बच्चा को डर लगने लगता है, तो ट्रांसपोज का मतलब ये जो रो है ना, रो छः माइनस छः दो, ये रो में है, उसको क्या चीज में लिख दो, कॉलम। अरे रो को बना दो कॉलम, या कॉलम को बना दो रो, वो करे बोलते हैं ट्रांसपोज। डरने का जरूरत है नहीं। तो लिखो एडजॉइंट ए बराबर क्या, cofactor of A का क्या? ट्रांसपोज। देखो ऐसे कर सकता है। ये क्या है मेरा? छ माइनस छ दो माइनस पाँच आठ माइनस तीन एक माइनस दो एक, यही है ना। इसका पावर क्या लिख दो? टी। टी का मतलब क्या? ट्रांसपोज। एडजॉइंट ए, ये जो को फैक्टर ए आया इसका क्या कर दो? ट्रांसपोज। या तुम ये ना लिख के लैंग्वेज में लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो लैंग्वेज में कि एडजॉइंट ए बराबर transpose of cofactor of A. Cofactor of A जो आया बाबू उसको क्या कर दो? ट्रांसपोज कर दो। ठीक है, कर देते हैं ट्रांसपोज। एडजॉइंट ए बराबर, देखो अब की ट्रांसपोज कर दे रहे हैं। ट्रांसपोज करने के लिए क्या बोले हम? रो को बना दो कॉलम, तो छह माइनस छह दो, रो में है ना, कॉलम में लिख दो, छह माइनस छह दो, कॉलम में लिख दिए, माइनस पांच आठ माइनस तीन, माइनस पांच आठ कॉलम में लिख दिए। फिर तीसरा क्या है? एक माइनस दो एक, एक माइनस दो एक, ये मेरा क्या बन गया? एडजॉइंट। तो हमको ए इनवर्स निकालना है ना, हमको तो एडजॉइंट ए थोड़े मतलब है, हमको तो ए इनवर्स से मतलब है। ठीक है, तो ए इनवर्स इसको कॉपी कर ले रहे हैं, ये मेरा एडजॉइंट ए आया हुआ। तो हमको क्या निकालना था भाई? A inverse. तो ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या था? गुना ये वन बाई डिटर्मिनेंट ए गुना एडजॉइंट ए। तो जल्दी से बताओ बाबू, ए इनवर्स बराबर वन बाई डिटर्मिनेंट ए कितना आया था? ए का डिटर्मिनेंट कितना आया था? दो, तो इसके जगह दो आया तो तीन लिख दो, दो आया तो दो ही लिखेगा, और गुना क्या है, कितना है एडजॉइंट ए? ये तो यही दिखा रहे हैं भाई हम, लिख दो सिक्स माइनस फाइव। अच्छा पिछला क्लास में शायद वन आया था, तो हम लोग बोले थे वन बाई वन मतलब कोई मतलब नहीं, तो कुछ बच्चा बोला था कि सर वन के जगह हम कुछ और आएगा तो क्या करेंगे, तो क्या आया टू। तो पिछला क्लास में भी बताए थे हम कि आप इतने लिख के भी छोड़ सकते हो, या बाई में टू है तो सब के बाई में क्या लिख दो, टू लिख दो बाबू।
सिक्स के बाई में टू, थ्री डायरेक्ट लिख दो, minus five by two, one by two. अच्छा माइनस सिक्स बाई टू यानी क्या, एट बाई टू यानी, अरे सब के बाई में टू कर रहे हैं तो जो दो से कटे लायक है उसको काट दे रहे हैं। कोई दिक्कत? ये मेरा क्या आ गया, ए इनवर्स। तो आप बोलेगा सर हमारा ए इनवर्स निकालना था, हमको तो एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है, लेकिन एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालने के लिए हमको ए इनवर्स निकालना पड़ा, क्योंकि फॉर्मूला क्या है मेरा, फॉर्मूला क्या है मेरा, ये तो मेरा आया ए इनवर्स। मेरा क्या था फॉर्मूला बाबू, एक्स बराबर ए इनवर्स बी, और ये एक्स मेरा क्या था, एक्स मेरा क्या था, एक्स वाई यही था, बराबर क्या, A inverse B. A inverse कितना है जल्दी बताओ, तीन, तो minus five by two, one by के बाद ये मेरा क्या है ए इनवर्स, और इसके बगल में क्या है मेरा बी, कितना था बाबू, बी मेरा शुरू से लिखे तीन चार छः, तीन चार छः। हमको यही एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है ना इसका, तो ए इनवर्स को किससे गुना करना है, बी से, यानी इसको इससे गुना करना है। तो ध्यान दो, जब मैट्रिक्स हम शुरुआत किए थे तो दो मैट्रिक्स को जोड़ने सिखाए थे, दो मैट्रिक्स को घटाने सिखाए थे, और दो मैट्रिक्स को गुना करने भी सिखाए थे। गुना करने हम सिखाए, भूल गया है तो अभी सीख लेगा, कोई टेंशन लेना नहीं। तो अब दोनों को हम क्या करेंगे, गुना करेंगे। अब गुना कैसे करते हैं, गुना कैसे करते हैं, तो यहाँ है देखो गुना कैसे करते हैं। गुना करने के लिए नियम है कि इसका जितना कॉलम होना चाहिए इसका उतना रो होना चाहिए, अगर वैसा है तो गुना होगा। तो इसमें क्या वो कॉलम है, एक दो तीन, और इसमें के गो रो है, एक दो तीन। तो नंबर ऑफ कॉलम पहला का और दूसरा का नंबर ऑफ रो यदि बराबर होता है तो गुना होता है। गुना सबका पॉसिबल नहीं।
गुना कब पॉसिबल है? जब पहला का नंबर ऑफ कॉलम और दूसरा का नंबर ऑफ रो बराबर हो जाए। गुना सिखाए हैं, गुना वाला वीडियो देख लेना, ऐप में डाला हुआ गुना वाला वीडियो, ठीक है। और नहीं तो अभी तो सीख ही जाएगा, कोई उसमें टेंशन नहीं। देखो गुना के लिए नियम क्या सुनो, ऐसे बाबू आगे बढ़ते जाना और ऐसे नीचे गिरते जाना, ठीक है। देखो क्या, यहां समझना, थोड़ा बड़ा करते हैं इसको। देखो यहां पर ऐसे आगे बढ़ते जाना और ऐसे नीचे गिरते जाना, गुना मेरा हो जाएगा। देखो यहां पर देखना, तीन को किससे गुना? तीन से जोड़, माइनस फाइव बाई टू को किससे गुना? फोर से। हम बार बार बोल रहे हैं ऐसे आगे बढ़ना और ऐसे नीचे गिरना, तो तीन को तीन से गुना, फिर इसको किससे गुना? इससे, और इसको किससे गुना? इससे। यही प्रोसेस करना। तो ये माइनस फाइव बाई टू है, ये प्लस है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस कितना? फाइव बाई टू गुना कितना? फिर इसको किससे? वन बाई टू को प्लस वन बाई टू को, ये मेरा हो गया पहला रो का काम फिनिश। अब किसका काम? दूसरा रो का, किसका? इसका। जल्दी बताना, माइनस थ्री को किससे होगा? आई फोर को, आई माइनस वन को, आगे जाना नीचे गिरना। ई गुना कोई हार्ड भी नहीं है, सिंपल गुना है। तो जल्दी बता, माइनस थ्री को किससे? माइनस थ्री को, इसको दूसरा पेन से लिख देते हैं, माइनस थ्री को देखो ये पहला लिया तो इसका पहला लेना, इसका दूसरा लेना तो इसका दूसरा लेना, इसका तीसरा लेना तो इसका तीसरा लेना। फिर चार को किससे करना? चार से। फिर माइनस वन को छह से, ठीक है। फिर अब तीसरा रो, वन को किससे करेगा गुना? तीन से, वन इंटू, फिर देखो जोड़ होता है लेकिन यहां माइनस है, तो माइनस थ्री बाई टू को किससे? चार से। फिर वन बाई टू को, कोई दिक्कत? तो छोटा थोड़ा कर देते हैं, ठीक है बाबू। अब इसको सॉल्यूशन करो तो कितना आता है ये, इसको, इसको सॉल्व करो, यही लिख दें, इसको सॉल्व करके कितना आता है? तीन तिया नौ, ये दो से दो बार में कट गया, ठीक है ना आया दस, दो से तीन बार में कट गया। तो देखो बाबू, ई आया नौ, ई माइनस में आया दस और ई प्लस में आया तीन, तो नौ और तीन बारह, और ई नौ और ई तीन बारह, और ई कितना घट गया दस, तो बारह में दस घटेगा कितना बचेगा दो, तो ये मेरा आ गया दो। दूसरा का कितना है, ये चार चौके सोलह, आई तीन तिया नौ माइनस में, और ये छह कम छह माइनस छह, माइनस छह और माइनस नौ कितना होता है माइनस पंद्रह, और प्लस में कितना है सोलह, तो सोलह में पंद्रह घटा दो एक, ये कितना आया, ये कितना आया, ये दो से चार कट गया दो बार में, ये दो से छठ छह कट गया तीन बार में। तो देखो ये तीन आया इधर और इधर भी तीन, तीन और तीन छह, और ये माइनस में है द्वितीय छह, तो छह में छह गया, ये आया मेरा, ये मेरा आया जीरो। तो ये मेरा किसके बराबर आया है, यहां देखो एक्स वाई जेड के सामने आया। तो एक्स के सामने कौन है टू, और वाई के सामने और जेड के सामने, यानी मेरा एक्स का वैल्यू कितना आ गया टू, और वाई का वैल्यू और जेड का वैल्यू, यही मेरा क्या हो गया आंसर, यही मेरा हो गया आंसर। लेकिन अभी सही बना कि गलत बना कैसे पता चलेगा? एक्स का वैल्यू दो और वाई का वैल्यू एक और जेड का वैल्यू जीरो। इसको क्या करो, क्या करो, जो क्वेश्चन था उसको क्वेश्चन में क्या करो, पुट करो। तो क्वेश्चन देखो तो क्या था बाबू, क्या था, एक्स का वैल्यू मेरा दो, वाई का वन और जेड का जीरो। चेक करो, एक्स का वैल्यू दो, वाई का वन, दो और एक तीन, और जेड का वैल्यू जीरो, तो तीन और जीरो तीन है। तो देखो मेरा तीन है ना, तीन है, तो पहला पे सेटिस्फाई हुआ तो मतलब क्या, तीनों पे चेक कर लो। फिर एक्स का वैल्यू वन, सॉरी एक्स का वैल्यू टू था ना, टू, और वाई का वैल्यू वन, तो ये वन करेगा तो ये टू और टू फोर हो जाएगा, और ये तो जीरो है ही, फोर आ गया। एक्स का वैल्यू टू और वाई का वैल्यू वन, तो ये चार और दो छः, और जेड का वैल्यू तो जीरो है तो छः आया ना, यानी मेरा बात सही है, आंसर मेरा हो गया। अब इतना लंबा बना तो समझ में तो आया सब, लेकिन ब्रेन कह रहा होगा सर पहले क्या करना नहीं करना, उसके बाद क्या करना, थोड़ा सा इसको थोड़ा सा समरी टाइप का करते हैं। तो देखो सिंपल सा समझो, अरे पेज में दे देंगे। देखो फिर से एक क्वेश्चन लिखेंगे और उसके बाद पूरा पैटर्न अभी समझ में आ जाएगा करना क्या करेंगे, कुछ नहीं, पूरा तुमको क्या कर देंगे, पैटर्न समझ में आ जाएगा।
देखो एक क्वेश्चन है बाबू, एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर मान लो टू है, x plus three y plus two z बराबर है सिक्स, ठीक है। पाँच मिनट समय लगेगा, पूरा भी समझ में आ जाएगा। दूसरा इक्वेशन क्या है, three x minus two y plus five z बराबर कितना है, पाँच। और तीसरा इक्वेशन है two x minus three y plus six z बराबर है सात। ये क्वेश्चन है बाबू, ठीक है। और इसको हमको कौन सा मेथड से बनाना है, इनवर्स मैट्रिक्स मेथड से, इनवर्स मेथड से, ठीक है। तो देखो एकदम आसान लगेगा। हमको क्या करना है, पहला एक मानना है ए, गुना करना है एक्स से और बराबर क्या लिखना है, ए गुना करना है एक्स से और बराबर क्या लिखना है, बी। और ये जो एक्स बराबर हो जाएगा वो ए नीचे गया तो क्या मेरा बन जाएगा, ए इनवर्स एक्स बराबर क्या आ गया मेरा, ए इनवर्स बी। और ये एक्स मेरा क्या है, एक्स वाई जेड। एक्स क्या है मेरा पता हमको चलो, ए का इनवर्स और क्या है बी। अच्छा बी क्या है ये भी हमको पता है, बी क्या है ना ये भी हम लोग को पता है, बी भी पता है। किससे गुना करना है ए इनवर्स को ये हमको पहले से पता है। बी कितना है बाबू, जो सब बराबर के बगल में जो रहता है, six five seven, six five, यानी हमको ये जो x है एक्स वाई जेड ये भी पता है, b का वैल्यू सिक्स फाइव सेवन जो बराबर की साइड होता है वो भी पता है, सिर्फ क्या नहीं पता है, ए इनवर्स, सिर्फ ए इनवर्स नहीं पता है। तो आप बोलेगा सर ए इनवर्स छोड़िए, पहले ए पता रहेगा तब ना ए इनवर्स निकालेंगे। ए इनवर्स निकालेंगे कब, जब हमको ए पता रहे, क्योंकि इससे पिछला क्लास में हम सीखे थे कि ए दे देता है, ए का वैल्यू दे देता है और क्या निकालने बोलता है, ए इनवर्स। तो यहाँ तो ए भी नहीं दिया हुआ है, तो ए कैसे निकालते हैं जल्दी से बताओ, ए कैसे निकालते हैं, तो ए निकालना तो दूध भात है। पहला इक्वेशन देखो, one three two, one three two, X Y Z का कोएफिशिएंट जल्दी से बताओ, three minus two five, three minus two five, two minus three six, two minus three six. ये ए हमको पता है, तो ये जो ए पता है हमको, ये जो ए पता है, इसी का क्या करना है, इसी का ए का इनवर्स, और किससे गुना कर देना है, बी से, और बी हमको पता है। यानी कुछ नहीं है, ये जो क्वेश्चन दिखता है बाबू उससे हमको ए पता चल जाता है, ओकरे इनवर्स निकालते हैं और केकर से गुना करते हैं, छह पांच सात यानी बीस। यानी मैथ में कुछ है ही नहीं है, सिर्फ हमको क्या निकालना है, ए इनवर्स। और ए इनवर्स निकालने का तरीका कहाँ था, अभी कहाँ लिखे, यहाँ है, इसको मारते हैं, कहाँ भाग गया, अच्छा से पेज को सरिया दे रहे हैं ताकि तुम लोग को दिक्कत। हाँ देखो करना क्या है, सुनो, ये तो बुझा गया है यहां तक। अब मेन है कि इनवर्स के लिए सर कुछ बता दीजिए टेक्निक, ताकि इनवर्स आसान लगे लगे। यही था ए, ए कहां से निकलता पता है, और बस ए का इनवर्स निकाल के किससे गुना कर देना है, बी से। अब बी क्या है ये भी हम लोग को पता है। तो देखो इनवर्स, ए का इनवर्स निकालने के लिए फॉर्मूला याद होना चाहिए, वन बाई ए का डिटर्मिनेंट एडजॉइंट है। ए का डिटर्मिनेंट पहला स्टेप ए का डिटर्मिनेंट निकालना है। और तुम लोग तुरंत बोलेगा हाँ सर ये निकालने जानते हैं, क्योंकि आप बताए हैं पहला रो से भी बना सकते हैं, दूसरा से भी बना सकते हैं, तीसरा से भी बना सकते हैं, इससे बना लो ना, वन थ्री टू, पहला प्लस माइनस प्लस ऐसे कर लेना, ऐसे पहला वन, फिर माइनस में क्या थ्री, फिर प्लस में क्या टू, आ जाएगा ए का डिटर्मिनेंट। तो पहला मेरा काम हो गया ये वाला।
दूसरा क्या, एडज्वाइंट ए निकालना है, और एडज्वाइंट ए डायरेक्टली नहीं निकलेगा, इसके प-, इसके लिए हमको दूसरा स्टेप में क्या निकालना पड़ता है, को फैक्टर ऑफ ए। अभी तुम बोलेगा सर ये तो आप बता दिए कि बहुत अच्छा से, ए ग्यारह बारह तेरह इक्कीस बाईस तेईस इकतीस बत्तीस तैतीस ऐसे करके सबका वैल्यू निकाल देंगे। इसमें भी वही गोली बंदूक चलाना था, तलवार भोंकना था। साइन कन्वेंशन भी कर देना, प्लस माइनस प्लस कर लेना ये वाला नियम से, पहला plus minus plus minus plus minus plus minus plus. वो भी बता दिए कि मेन डायमंड शेप है वही दिक्कत करेगा ये, तो ये भी को फैक्टर भी तुम कर लेगा, कोई बड़का चीज नहीं है। और को फैक्टर के बाद क्या करना था, जस्ट ट्रांसपोज करना था। और ट्रांसपोज करना कोई बड़का तोप वाला चीज था नहीं। अरे को फैक्टर निकाल लिया मतलब तुम्हारा मैथ बन गया। जो को फैक्टर आया प्लस माइनस प्लस तो करना ही करना है, और ओकरा खाली क्या कर देना था, रो को बना दो कॉलम, रो को बना दो कॉलम बोलेंगे तो आसान लगेगा, और यही बोल देंगे कि उसका कर देना ट्रांसपोज तो थोड़ा मुश्किल फील होने लगता है। तो अब तो तू लोग जान गया कि उसका ट्रांसपोज कर देंगे, तो उसका ट्रांसपोज कर दिया तो वही क्या है, एडज्वाइंट है। तो बस वन बाई डिटर्मिनेंट है, जो भी डिटर्मिनेंट का वैल्यू आया बैठा दो, और एडज्वाइंट है जो को फैक्टर को ट्रांसपोज किया था वो एडज्वाइंट है बैठा दो। बाई में जो भी आया, दो आया तीन आया चार आया, कटिंग कुटिंग कर लो, ए इनवर्स आ गया। और ए इनवर्स आ गया तो उसको किससे गुना कर दो, बी से। मेरा मैथ बन गया। तो अब तुमको लग रहा होगा कि सर उतना भी मुश्किल नहीं। फिर से बताना, कोई भी एक क्वेश्चन रहेगा, जल्दी से एक क्वेश्चन देखते हैं फिर से। अच्छा कोई कोई क्वेश्चन ऐसा देता बाबू, जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री है, x plus y plus z बराबर कितना है टू, और y प्लस जेड बराबर है वन, y प्लस जेड बराबर है वन, और z प्लस एक्स बराबर है तीन। z प्लस एक्स मतलब क्या, बराबर कितना है तीन, ठीक है। और इसको हमको इनवर्स मेथड से बनाना है, ठीक है बाबू। तो सुन जाओ, हम बनाएँगे तो नहीं, करेंगे क्या, फिर से वही a इंटू एक्स बराबर बी, तो x बराबर क्या, ए इनवर्स बी, ए का इनवर्स बी से गुना। जल्दी बताओ ए कौन, ए कौन, ए कौन? One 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 one, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा पहले बी बताओ ना, बी, बी तो तू लोग मजे से बता देगा। बी कौन? बी मेरा टू वन थ्री, बी में तो केकरो झमेले नहीं। अच्छा ई वाला एक्स कौन? ई वाला एक्स, तो ई भी बोल देगा एक्स वाई जेड, एकरो में किसी को झमेला नहीं। ए में भी झमेला नहीं होता था, लेकिन इस बार क्वेश्चन थोड़ा सा अलग दिख रहा है। जल्दी बताओ, वाई जेड है, एक्स मेरा नहीं है, तो एक्स नहीं है इसका मतलब क्या? एक्स नहीं है मतलब जीरो को है, नहीं है मतलब तो एक्स के जगह वन, कोई दिक्कत? अब जल्दी बताओ, जेड एक्स, तो जेड यहाँ वन लिख दे, विकेट गिर गया, यहाँ जहां लिखा विकेट गिर गया, लेकिन ज-, गलती से विकेट सही है। सही क्या है कि इसके बाद एक्स ही है, इसका मतलब देखो एक्स है जेड है, कौन नहीं है? वाई नहीं। अब वाई वाला कौन पार्टी रहता है? बीच वाला पार्टी। तो इसको क्या करो तुम, इसको थोड़ा सरिया के लिख दो ना, तो विकेटवा तेरा एक्स और जेड जो लिखा हुआ है, एक्स और जेड, तो एक्स और यहाँ जेड यही है ना, तो जीरो वाई लिख दो ना तो तुम्हारा विकेट गिर जाए। तो वाई के जगह और जेड, तो ए पता चल गया, एक्स तो पता है ही और बी मेरा हमको पता है। यानी अब करना क्या है, सिर्फ इसका इन्वर्स निकालेंगे और केकर से गुना करेंगे, टू वन थ्री से। और गुना करना बहुत आसान है, सीधे जाना नीचे जाना, मतलब इसका जहां तुम इन्वर्स निकाल दिया, तुम बी से गुना करना, तुरंत एक्स वाई जेड का वैल्यू आ जाएगा। और इसका इन्वर्स निकालना बहुत आसान है कि उसमें, इसमें दो को जीरो दिख रहा है, और जीरो होने से जानता क्या होता है, वो अधिकतर के काट देता है, खत्म करता है, जीरो के क्रॉस गुना करेगा तो जीरो ही होगा, बहुत आसान बन जाता है। तो इसको तुम क्या करो, ए का इन्वर्स निकाल लेना। और इसका इन्वर्स कैसे निकालेगा, पहला काम क्या करेगा, ए का डिटर्मिनेंट, दूसरा काम को फैक्टर, को फैक्टर करने के बाद उसको साइन, साइन प्लस माइनस देना मत भूलना, भूल जाता है बच्चा लोग, दे दिया तुम। उसके बाद क्या कर देना, उसको ट्रांसपोज कर देना, ट्रांसपोज जहां कर दिया एडजॉइंट बन गया। अब बस ए इनवर्स का फॉर्मूला है वन बाई डिटर्मिनेंट ए और गुना एडजॉइंट, उस पर बैठा देना। तो ए का क्या आ जाएगा इनवर्स, और फिर उसको क्या चीज से गुना कर देना, टू वन थ्री गुना करना, जो आएगा एक्स वाई जेड का आंसर हो। तो हमको लगता है कि अब आसान लगने लगा होगा। इससे पहले जब सबसे पहला बार बताए तो तू लोग लग रहा होगा सर का का कर रहे, बाप रे बाप, ठीक है।
तो इसका तो बहुत सारा बच्चा आंसर भी दे दे रहा है। वन ज़ीरो वन आंसर दे रहा है कि क्या दे रहा है कि वही बता रहा है। One zero one, one zero one, ये तीसरा रो का शायद वो बच्चा बोल रहा है। चलो तो इसका आंसर तू लोग क्या चीज में दे देना बाबू, यू, ये यूट्यूब पे भी लाइव है, तो ये तीसरा क्वेश्चन का भी आंसर यूट्यूब का कमेंट में देना। और दूसरा क्वेश्चन भी होगा ये, देखो ये दूसरा क्वेश्चन है, इसका भी यूट्यूब पे कमेंट में देना। ऐसे लाइव चल रहा है दोनों जगह, ऐप में भी। तो ऐप में चैट सेक्शन जो है बंद करना पड़ा है क्योंकि बहुत सारा बच्चा अननेसेसरी बात करते रहता है दिन भर, तो बच्चा को पढ़ाई में डिस्टर्बेंस होता है। तो जो ऐप वाले बच्चे वो भी यूट्यूब पर जाके कमेंट दे देना। क्वेश्चन नंबर टू का क्या आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर थ्री का क्या आंसर होगा, ठीक है। और आज का सेशन कैसा लगा सारा बच्चा ऐप वाला भी यूट्यूब पे जाके कमेंट कर देना, ठीक है। और उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। और ये, ये जो पीडीएफ है ये मैं ऐप में चैट सेक्शन ऐप में जो आपका कंटेंट है उसमें डाल दूंगा बहुत जल्द। अब सारा पीडीएफ जितना भी है उसी में डालते जाऊंगा, ठीक है। चलिए तो आज का क्लास अब इतना ही। आज आपका शायद तीन क्लास हो गया, केमिस्ट्री के इससे पहले हुआ, कम्युनिकेशन स्किल हुआ और भी मैथ हुआ, ठीक है। धीरे धीरे कोशिश करेंगे कि फिजिक्स भी शाम में आप लोग का शिफ्ट कर दें, फिजिक्स भी शिफ्ट किए हुए ही है, ठीक है, सारा चीज हो जाएगा, ठीक है। चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।